हेलो गाइज वेलकम तो माई चैनल गाइज अभी सूबा का बजरा है आठ और बहुत ज्यादा काम है आज घर में क्योंकि आप लोग तो जानते ही हैं कि जब कीचन सफाई कीजिए तो हालत खराब हो जाता है और मेरा भी विल्कुल वही सिच्वेशन हुआ है तो अभी हर लो पहले एक कॉर्ण को पूरा क्लीन कर देंगे उसके बाद भी आगे या काम भी देंगे तो चलिए अब हम फटा फट भीर जाते हैं अपने कीचन में और फिर मिलते हैं आप से साफ करने के बाद तो चलिए आपको भी थोड़ा साम दिखा दे रहा है कि हमारे कीचन के सफाई हम किस तरह से करते हैं और आप लोग कैसे करते हैं तो चलिए हम फटा फटा आगए कीचन में और सारा ये सब जो है ग्लास काच का बॉटल ये देखिए उपर वाला पहले ये वाला दोर हम साफ कर लेंगे इधर वाला कॉर्णर साफ हो चुका है ये सब चिन्नी वगरा सब स करेंगे तो चलिए गजाते हैं तो यहां फटा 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 ताइम को मद्दे नजर रखते हुए हम भीड़ गया है अपने सफाई में पूरा कीचन क्लीनिंग में और आज टार्गेट है हमारा कि आज हम पूरा कीचन क्लीन कर लेंगे और जो डबा वगरा है उसको भी साफ करके और जो भी है रात को हम पूरा कीचन को सजा लेंगे तो वो भी हम आपको दिखाएंगे तो इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना होगा ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं अब क्या किया जाए गाइज अब गाइज मेरे बच्चे आएंगे दिसंबर में तो फिर मैं आप लोगो उनसे मिलवाओंगे तो चलिए हसी मजाख सब होते रहता है तो थोड़ा सा करते हैं फन तो हम आप लोगो सुनाते हैं अपना गाना तो सफाई के साथ सब गाना और दान्स अम तो यहां किचन साफ करते करते हैं याद आया कि चलो सबजी स्टेन को भी अच्छे से साफ कर लेते हैं तो यहां जो है क्लीन हो चुका हमारा कीचन अब हम बना रहे हैं खाना तो यहां एक तरब चरहाए डाल और इधर चरहाएं हम तो गाइज आज दिन भर तो आप हमको देखें कितना हम बीजी थे आज दिन भर कीचन साथ की क्योंकि जब सफाई कीजिए तो ज्यादा टाइम कीचन में ही लगता है तो अभी जाके हम थोड़ा सा निशीन्त हुए हैं और अभी समय हो रहा है सारे पास तो गाइस थोड़ा सा हमको मार्केट भी जाना है ज्यादा कुछ अभी लेना नहीं है थोड़ा बहुत हलका फुलका कुछ ग्रोश्री के सौप से लेना है ग्रोश्री दुकान से कुछ- झाल